भारत के परंपरागत खरेवी रिटेल ट्रेप को बचाने के लिए व्यापारियों ने खोला मौचा वालमाथ फिलिप कार दील के विरोग में वालमाथ फिलिप कार दील रद करने की मांग भारत के व्यापारियों के लिए रिटेल ट्रेप पॉलिसी एवन एकॉमर्स के लिए पॉलिसी बनाए जाने की मांग को लेकर उप्तर प्रदेश की राजधानी लखनों में व्यापारियों ने निकाला पैदल मार्च राश्ट्रुपती प्रधान मंत्री विता मंत्री को भीजा ग्यापन देशपर में सभी राजियों की राजधानियों एवं प्रदेश के अनीत जिलों एवं देशपर के एक हजार स्थानों पर Confederation of All India Traders के बैन तले हुए धरना प्रदर्शन पैदल मार्च तारांकन 10 जुलाई से आदर्श व्यापार मंदल प्रदेश के प्रमुख जिलों में व्यापारी सम्मेलन आयोजित कर व्यापारियों एवं जनता को जागरूप करेगा आज 2 जुलाई सोनवार उक्तर प्रदेश आदर्श व्यापार मंदल सनग्द कन्फेडरेशन ओफॉल इंडिया ट्रेडर्स के बैन अतले प्रांतिय अध्यक्ष संजय गुप्ता के नित्रित्व में राजधाने के व्यापारियों ने रिटेल व्यापार को बचाने एवं बढ़ाने के लिए तथा एकॉमर्स के प्षित्र में विश्व की सबसे बड़ी वॉल्माट फिलिपकार्ट डील के विरोड में तथा बील रद करने की मांग को लेकर लालबाग सुपर मार्केट से गांधी प्रतिमा जीपियों तक पैदल मार्च निकाला जिसको नगर निगम के पास पुलिस बलनी रोग ग्यापन लिया वॉल्माट फिलिपकार्ट डील रद कियो जाने की मांग भारत के रिटेल ट्रेट के व्यापारियों के लिए व्यापार नीती एकॉमर्स के लिए पॉलिसी बनाने की मांग का ग्यापंजिला प्रशासन के ACM प्रथम श्री आनंद सिंग जी के माधियम से राष्ट्रपती प्रधानमंत्री वितमंत्री को भेजा देश का रिटेल ट्रेट खत्रे में आ गया है बड़ी बढ़ी बहुराष्ट्री और कमपनियों ने भारत के रिटेल सेट पर पेंटालीस प्रतिशत से अधिक अपना कबजा कर लिया और बड़ी कमपनियों वॉल्माट फिलिपकार में दील करके भारत के व्यापारियों की चिंता बढ़ा दी है व्यापारी मीता संजय गुक्ता ने कहा वॉल्माट फिलिपकार दील अभी कमपटीशन कमीशन में पैंडिंग है यभी यह दील के इंग सरकार में रग नहीं की तो भारत के रिटेल व्यापारियों का भविश्य अंधकार में हो जाएगा भारत का परमपरागत खरेवी रिटेलर इंग बहुराश्ट्रियों के यहां नौक्रिक करने को बाध्य हो जाएगा उन्हों ने कहा वॉल्माट मेट्रो एवं अन्य कमपणियों को होलसेल की अनुमती दी गई थी किंते यह कमपणियों होलसेल के बहानी छदन वीट से रिटेल व्यापार भी कर रही है उन्हों ने कहा केंद्र सरकार में सिंगर ब्रांड रिटेल में 100% FDI की अनुमती है इससे भी भारत के परंपरागत रिटेल व्यापार पर भविश्य में बहुत बुरा असर पड़ेगा उन्हों ने बताया उत्पादकों के साथ मिलकर बहुराश्ट्री ये कमपनियां अपने एकाधिकार वाली पेकेजी गेवन नुल्यों का निर्धारं कर रही है जबकि इनको जो अनुमती दी गई थी इसमें स्पश्च précis रहे है कि यह किसी भी प्रकार की कीमतों को प्रभावित नहीं करेगी लोगी यह कमपनियां सरकार के नियमों कानूनों का उल्यमगन कर रहे हैं और आपने बनाएं नियम कानून चला रही हैं उन्हों ने कहा केंद सरकार के वानिजय मंत्राले ने चार वर्षों में FDI और E-commerce कमपनियों के प्रती सज़ता दिखाई लेकिन भारत के परंपरागत खरेवी व्यापार को बचाने बढ़ाने तथा प्रतिस पर्धा में इन कमपनियों के मुकाबले में टिका रहने है तो कोई चिंता नहीं की व्यापारियों ने प्रधान मंत्री, राश्ट्रपती, वितर मंत्री को भेजे ग्यापन उन्हों ने कहा वर्लमाट इस्ट इंडिया कमपनी का अस वर्जिन है जो देश को आर्थिक गुलामी की ओर ले जाएगा व्यापारी मीता संजय गित्ता ने बताया आदर्ष व्यापार मंदल उक्तर प्रधेश के सभी जिलों में व्यापारी सम्मेलन आयोजित कर व्यापारियों और जनता को जागरूप करेगा पैदल मार्च में संगतन के प्रदेश उपाधियक्ष विनाश्त्र पाठी, प्रदेश उपाधियक्ष एवन मीडिया प्रभारी इलबल हसन, प्रदेश कोशाधियक्ष मूशुन्य अफजल, प्रदेश उपाधियक्ष शिकांत शर्मा, प्रमेट शर्मा, नगर के वरेष्ट महामंत्री दीपक लांबा, प्रवीन वर्मा, रिपोट मोहन वर्मा. तक बक एक हजार इस धनोबर, और उन्तिस राजियों के राज़्धानी पर हम दों प्रदसन कर रहे हैं, वालमार्ट और फिलिपकार्ड की जो भी डील हुई है, विश्व की सबसे बड़ी डील, जो 16 बिलियन डॉलर की हुई है, जिस दील को रद्ध करने की मांगों को लेग जाए, साथ ही साथ e-commerce के लिए देश पर पॉलिपी बनाई जाए, क्योंकि अगर भारत का परांपरकत व्यापारी, इनका व्यापार नहीं बचेगा, तो भारत वापर सिर्फ चप्जे में विजेशों के आजाए झाल जाए